आज हम मटर के पराठे बनाएंगे और इस पराठे का ख़ास बात यह है कि हम मटर को बिना पीसे हुए बनाएंगे, बिना किसी मेहनत का। अगर आपके पास पीसने का सामान नहीं है ना, मिक्सी वगैरह नहीं है, फिर भी इस पराठे को बना सकते हैं। स्वाद में कोई कमी नहीं आएगी और हमेशा की तरह सबसे इजी तरीक़ा से बनाएंगे। चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले आटा गूंद लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर आटा लिया है। आटा में कुछ नहीं डालना है, नमक वगैरह कुछ नहीं डालना है। आप सिर्फ पानी डालें, आटा का एक सॉफ्ट डो लगा लें। बस आपको ध्यान ये रखना है कि जो आप पराठे के लिए आटा बनाते हैं ना, तो आटा सॉफ्ट होना चाहिए बस। ये paratha banane में बहुत ज़रूरी होता है, इससे आपका पराठा फटेगा नहीं। तो यहाँ पर देखिए आटा कितना सॉफ्ट है। तो इस तरीके से मैंने आटा गूंद लिया है। अब इसके बाद क्या करें, इसके ऊपर से थोड़ा सा हाथ में तेल ले लें इस तरीके से और ऐसे आटा के ऊपर लगा दें। इससे आटा सूखेगा नहीं। बस इसको इस तरह से लगा के आटा को ढक के साइड में रख दें, तब तक दूसरी तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर इसको मैं साइड में रख देती हूँ। यहाँ पर मैंने मटर लिया है। मटर में थोड़ा सा पानी डालेंगे। पानी इतना डालें कि मटर अच्छे से डूब जाए। उसके बाद इसको पाँच मिनट के लिए उबाल लेना है। गैस को हाई फ्लेम पर रखें। जब उबलना शुरू हो जाए उसके बाद से घड़ी देखकर पाँच मिनट उबालें। ऐसे नहीं कि कच्चा में ही और टाइम देखना आप शुरू कर दें। उबलने के बाद पाँच मिनट उबालना है। पानी गर्म होने के बाद पाँच मिनट उबालना है, बस पक जाता है मटर इतना में। अब इसको साइड में रखेंगे। तेल गरम करेंगे। तेल जैसे ही गर्म होता है ना, इसमें थोड़ा सा जीरा डालेंगे। जीरा एक चौथाई डालें। जीरा डालने से ये होता है ना कि पराठे में अच्छी खुशबू आती है। दूसरा बात, आपका तेल सही से गर्म हुआ कि नहीं ये भी पता चल जाता है। दो फायदे होते हैं जीरा डालने का। जीरा जैसे ही पकता है इसमें हम कटा हुआ लहसुन डालेंगे। तो यहाँ पर ये छोटे साइज़ का पाँच छः लहसुन था, उसको मैंने छोटे छोटे काट लिया है। लहसुन को एक मिनट के लिए चला लेंगे। लहसुन का कलर जैसे ही चेंज होता है इसमें हम कटा हुआ प्याज डालेंगे। तो प्याज को भी ना आप क्या करें कि छोटे टुकड़ों में काट लें इस तरीके से, जैसे ऑमलेट कट ऑमलेट बनाते हैं ना उस तरीके से काट लें। इसके बाद प्याज को चला लेंगे। प्याज को भूनना नहीं है, बस थोड़ी देर के लिए चला लेना है। इसके बाद इसमें कटा हुआ मिर्ची डालेंगे। मिर्ची ऑप्शनल है, अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो मिर्ची नहीं डालें। मिर्ची डालने से पराठे का स्वाद बढ़िया आता है, तो मिर्ची डालना चाहिए थोड़ा सा। यहीं पर आप स्वाद अनुसार नमक डाल दें। नमक ध्यान से डालें क्योंकि अभी तक हमने किसी भी चीज़ में नमक नहीं डाला है। इसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और यहाँ पर एक तिहाई चम्मच धनिया पाउडर डाल दें। तीन मसाला भी डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसको मिला लें। आँच को यहाँ कम करके रखें, नहीं तो मसाला जलने लगेगा। तो प्याज को ना नहीं पकाना होता है इसमें, बस प्याज को ना हल्का सा सोटे करना है। यहाँ पे देखिए मैं प्याज को नज़दीक से दिखा रही हूँ, ये देखिए प्याज बिल्कुल दिख रहा है ना, इसी प्याज का स्वाद बढ़िया आता है, मीठा मीठा लगेगा पराठे में। अब इसके बाद इसमें हमने जो मटर तैयार करके रखा है वो डाल देंगे। मटर डालने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो मटर हमारा पहले से पका हुआ है, प्याज मसाला हमने भून लिया है, तो इसको और ज़्यादा देर नहीं पकाना पड़ता है। मीडियम आंच पे इसको थोड़ी देर के लिए चला लें। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा Chat masala डाल दें। Chat masala डालना भी इसमें ऑप्शनल होता है, लेकिन इससे भी स्वाद बढ़िया आता है, तो ज़रूर डालें।
इसके बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे और यहाँ पर इसको अब अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पर मिक्सी का ज़रूरत आपको बिल्कुल नहीं है। इस पराठे की खास बात यही है कि आप इसको बिना मिक्सी में पीसे आराम से बना सकते हैं। मटर हमारा उबला हुआ रहता है तो आराम से मिल जाता है। अगर आपके पास आलू मैशर भी नहीं है तो आप इसको जो बड़े वाला स्पून होता है ना, उससे भी इसको मिला सकते हैं। थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा लेकिन ये अच्छे से मिल जाएगा। इस तरीके से इसको अच्छे से मिला लें। तो यहाँ पर मैंने इसको दो से तीन मिनट लगा अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो भी लहसुन प्याज वगैरह था सभी मटर में अच्छे से मिल गया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप क्या करें, अपना गैस को बंद कर दें और ये हमारा जो भरने के लिए है ना मटर तैयार है। चलिए अब अगले प्रोसेस में। तो यहाँ पर आटा हमारा अच्छे से फूल गया है, आटा पहले से तैयार है। तो हाथ में थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इस तरीके से डो बनाएंगे जैसे रोटी बनाते हैं। तो रोटी का जो डो बनाते हैं उसे थोड़ा सा बड़ा लेना है आपको, पराठा थोड़ा सा बड़ा ही अच्छा लगता है। उसके बाद इसको हल्का सा ऐसे स्प्रेड करेंगे। उसके बाद इसको एक दो बार ऐसे बेल लेंगे। ये मैं दूसरा तरीका आपको बता रही हूँ पराठा भरने का। तो इसको आपको इस तरीके से थोड़ा सा बेल लेना है। उसके बाद इसमें हमने जो मटर का मिक्सचर बना के रखा है वो डालेंगे। तो इतना में मैं यहाँ पर अच्छे से भर देती हूँ, दो चम्मच लगेगा। उसके बाद ऐसे चारों साइड से इसको पकड़ के एक जगह करेंगे ऐसे। उसके बाद जो बीच में बचता है ना, तो आप चाहें तो इसको इसके अंदर भी ऐसे कर सकते हैं या इसको ऐसे निकाल भी सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको निकाल देती हूँ। बस आपको यहाँ पर ये करना है, देखना है कि अच्छे से बंद हुआ कि नहीं। इसके बाद इसको हाथ से हल्का सा इसको इस तरीके से करना है। उसके बाद आप इसको चकले पर रख कर भी हल्का सा हाथ से ऐसे स्प्रेड करें। इससे हमारा जो मटर है ना अंदर का वो बराबर हो जाता है, फिर पराठा फटने का चांस कम रहता है अगर इस तरीके से आप कर देते हैं तो। इसके बाद इसको बेलन से बस दो बार बेलना है इस तरीके से। बस यहाँ पर हमारा पराठा बन के तैयार है। बहुत ही आसान है मटर का पराठा बनाना, वो भी बिना मिक्सी में पीसे हुए। चलिए एक दो पराठे फटाफट सेक के दिखाते हैं। तवा को ठीक से गर्म होने दें, ठंडा तवा में पराठे को नहीं डालें, नहीं तो इससे क्या होता है ना कि आपका जो पराठा है वो सॉफ्ट नहीं रहेगा, अच्छा नहीं बनेगा। तवे को ठीक से गर्म होने दें। उसके बाद उसके ऊपर से पराठा डालें और उसके बाद उसके ऊपर से घी या तेल लगा के दोनों साइड से अच्छे से सेक लें। एक साइड को सेकने में एक से डेढ़ मिनट लगता है। पराठे को दोनों साइड से अच्छे से उलट पलट कर सेक लें। एक साइड से पराठा नहीं पका है तो उसको फिर से पलट कर सेक लें। और पराठा अगर फट रहा है थोड़ा सा, तो जिस जगह से पराठा फटा है अगर उस जगह पर आप दबाएंगे तो पराठा का जो भाप है वो अंदर रह जाता है और पराठा फूल जाता है। तो ये भी ट्रिक है पराठे को फुलाने का। यहाँ पर देखिए इस तरीके से, इसी तरीके से मैंने सभी पराठे को सेक लिया है। इस पराठे को आप चटनी के साथ खाइए, सॉस के साथ खाइए, रायता के साथ खाइए या सब्जी के साथ खाइए, आपको जैसे पराठा पसंद है उस तरीके से खाइए। और एक बार इस सिंपल डिश को ज़रूर बनाइए। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।